हाई फ्रेंड, कैसे हो? से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं Redmi Note 12 Pro Plus 5G device या फिर Redmi Note 12 Pro 5G device के लिए जो hyperos का अपडेट है उसका आपको Full Review देने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड, आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। काफ़ी अच्छे से हमने टेस्टिंग कर ली, इसके अंदर कुछ माइनर बग ऐड किए गए, कुछ मेजर बग जो इस डिवाइस के अंदर ऐड हुए, नए फीचर ऐड हुए वो मैंने ऑलरेडी बता दिए। कुछ फीचर रह चुके थे उनके बारे में आज बात करूँगा और खासकर बात होने वाली है कैसी परफॉर्मेंस है, कैसा बैटरी बैकअप है, कौन कौन से नए बग है, कौन कौन से बग है जो माइनर है जो सहन करने लायक है, और कौन कौन से ऐसे बग है जो कि भाई मेजर बग है, इनको फिक्स करना चाहिए जल्द से जल्द। तो चलिए फ्रेंड, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अपडेट हमें देखने को मिला था यहाँ पर फाइव मार्च को और आज जो आप देखोगे लगभग दस दिन से प्लस का टाइम हो चुका है। मैंने एक लंबा टाइम लिया इस अपडेट का रिव्यू करने के लिए, क्योंकि फ्रेंड एक तो एंड्रॉयड अपडेट चेंज है, दूसरा ओएस अपडेट चेंज है, और ये जो ओएस है ये फर्स्ट अपडेट ही है, यानी कि इस डिवाइस के लिए इस ओएस का फर्स्ट ही अपडेट है और ये अभी डेवलप ही हुआ है, यानी कि hyperos अभी डेवलप हुआ है, पहला ही वर्जन चल रहा है। तो मैंने सोचा थोड़ा सा टाइम लेते हैं, एक एक चीज़ को अच्छे से बारीकी से समझते हैं और एक एक चीज़ को अच्छे से पकड़ते हैं, उसके बाद आप लोगों के साथ शेयर करते हैं ताकि गलती की कोई गुंजाइश नहीं रहे। सबसे पहले मैं कुछ बग्स के आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं। तो पहला इस डिवाइस के अंदर पहले से बग चला आ रहा था, वो बग इस डिवाइस के अंदर अभी भी बरकरार है, जो कि I think fix करना चाहिए। जब भी आपको किसी की कॉल आती है और आप हेड फ्री कर देते हो और हेड फ्री में यदि आपने फुल आवाज़ कर दी, ये हमेशा नहीं होता है, काफ़ी बार होता है लेकिन हमेशा भी नहीं होता है। आवाज़ आपने कर दी, फिर इससे वॉल्यूम का आप कंट्रोल कर लेते हो, वॉल्यूम कम करते हो, वैसे करते हो, कोई असर नहीं पड़ता है, वॉल्यूम फुल ही रहती है। उसके लिए आपको है ना हेड जो है मतलब कि हेड फ्री को ऑफ करना पड़ता है, उसके बाद वापस से हेड फ्री करोगे तब जाकर आपकी आवाज़ जो है कंट्रोल होगी। ये मुझे बड़ा इशू लगा कि एक बार यार हमने हेड फ्री कर दिया, उसके बाद हेड फ्री वाली ही वॉइस रहती है, उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। तो ये चीज़ें जो है फिक्स होनी चाहिए। उसके बाद में अबाउट फ़ोन्स के अंदर आते हैं तो hyperos आ चुका है, आप लोगों को भी पता है, और यहाँ पर जो है एंड्रॉयड 14 भी आ चुका है, ये भी अच्छी बात है। उसके बाद कुछ फीचर रह चुके थे वो बता देता हूँ, उसके बाद कुछ बग्स है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, Performance Antutu Benchmark है, सब कुछ इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। देखिए कैलकुलेटर एप्लीकेशन का आइकन जो है वो चेंज किया गया है। उसके बाद जैसे ही हम जाते हैं ना कैलकुलेटर एप्लीकेशन के अंदर, तो इसको एक नेक्स्ट लेवल जो है वो लुक प्रोवाइड करवाया गया। देखने में भाई काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है और यदि आप इसको डार्क मोड के अंदर यूज़ करते हो तो और भी ज़्यादा कूल लगता है। ये जो राउंड दिया गया है ना इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा कूल लगता है, तो काफ़ी अच्छा लुक जो है यहाँ पर कैलकुलेटर एप्लीकेशन का जो प्रोवाइड करवाया गया है। उसके बाद कुछ और फीचर रहे थे वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। तो उसके लिए मुझे चार्जिंग का सहारा लेना पड़ा, थोड़ा सा गैप है। तो यहाँ पर जैसे हम चार्जिंग कनेक्ट करते हैं, तो जैसे ही यहाँ पर हम कनेक्ट करते हैं तो इसके अंदर डायनेमिक आइलैंड आता है। यहाँ पर देखिए क्विक चार्जिंग 67 और चार्जिंग, और उसके बाद देखिए चार्जिंग के परसेंटेज चल चुके हैं। तो ये देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। बूट करते हो तो hyperos का नया लोगो ऐड हुआ है, वो भी देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। उसके बाद कुछ फीचर देखिए यहाँ पर ये कर दिए गए। यहाँ पर आपको लोकेशन देखने को नहीं मिलेगी, एडिट पे जाके लोकेशन का जो है टॉगल आपको यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा। अब एक इश्यू के बारे में बात कर लेता हूँ इस डिवाइस के अंदर, जो कि अभी मैंने रिसेंटली जो है नोट किया है। और वो इश्यू फ्रेंड यहाँ पर ये है कि इस डिवाइस के अंदर होता क्या है कि कई बार ब्राइटनेस है ना ऑटोमेटिकली लो होती है और बाद में ब्राइटनेस मतलब यदि आपने 50 कर रखी थी उसके बाद क्या करता है ऑटोमेटिक लो हो जाती है, और बाद में यदि मान लीजिए यहाँ पर आपकी 50 थी, आपको अच्छे से दिखाई दे रहा था, तो फिर आपको 50 वाले लेवल के लिए 70% ब्राइटनेस करनी पड़ेगी, तब जाकर वो 50% जैसी लगेगी। तो ब्राइटनेस का इश्यू है, ऑटोमेटिकली ड्रॉप हो रही है, मतलब जो लेवल है वो तो 50% रहता है, लेकिन स्क्रीन की जो ब्राइटनेस है वो 50 पे कम हो जाती है। 50 जैसा फील नहीं करा के वो ब्राइटनेस हमें ऐसा फील कराती है जैसे 20 या 25% ब्राइटनेस है या 30% है, ऐसा फील कराती है। फिर हमें 50% वाला फील लेने के लिए इसकी जो ब्राइटनेस है उसके लेवल को 70% करना पड़ता है। तो ब्राइटनेस का इश्यू इस डिवाइस के अंदर आ रहा है। उसके बाद एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फीचर इस डिवाइस के अंदर ऐड हुआ है। एक ये होना फुली चाहिए था, लेकिन ये फुली लोडेड फीचर नहीं है, ये हाफ फीचर ऐड हुआ है। ऐड क्या हुआ, काफ़ी सारे डिवाइसेस आ रहे हैं, जैसे रियलमी आ रहे हैं, तो उनमें क्या करते हैं हम कोई भी फोटो उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकें, नोट्स के अंदर पेस्ट वगैरह कर सकते हैं। इसके अंदर वो सारी चीज़ें नहीं आई है, लेकिन थोड़ा सा उसका जो है ना स्मॉल जो आप बोल सकते हो कि फीचर है। तो जैसे हम इसका स्क्रीनशॉट ये मान लीजिए हमने कैप्चर कर लिया, अभी हमें व्हाट्सएप पे जाना है, तो ये लावा वालों का मैंने ग्रुप खोल रखा है। तो यहाँ पर मैसेज के लिए देखिए स्क्रीनशॉट मेरा जो यहाँ पर देखिए ये आज का है कि भाई आपका स्क्रीनशॉट यहाँ से आप डायरेक्ट शेयर कर सकते हो। तो यहाँ से मैं इनको स्क्रीनशॉट जो है वो जो डायरेक्ट जो है यहाँ से शेयर कर सकता हूँ। तो स्क्रीनशॉट ये ना कॉपी हो रहा है, फोटो वगैरह कॉपी नहीं हो रही, कोई भी फोटो क्लिक की और की तो वो चीज़ें कॉपी नहीं हो रही है, लेकिन स्क्रीनशॉट जो है इसके अंदर कॉपी हो रहा है। तो ये देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। जैसे आपने स्क्रीनशॉट लिया, भेजना है तो उसी नंबर पे जाइए, यहाँ से आपको सेंड वगैरह कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा वहाँ पर आपको दिखा देगा, बस टिक किया और सामने वाले के पास स्क्रीनशॉट पहुँच गया। सो फ्रेंड ये कुछ फीचर थे जो कि मिसिंग रह चुके थे। अब मैं बात करता हूँ इस डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में, बैटरी के बारे में। बैटरी के लिए मैंने अलग से वीडियो ऑलरेडी दे दिया है, बैटरी ड्रेन देखने को मिलता है इस अपडेट के अंदर। चार्जिंग स्पीड भी इसके अंदर थोड़ी सी हमें कम देखने को मिलती है। चार्जिंग स्पीड से ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं मानूंगा कि इसके बैटरी बैकअप को फिक्स किया जाए, वो बहुत ज़्यादा जो है बैटरी ड्रेन हो रही है। उसके बाद परफॉर्मेंस की बात करें तो भाई परफॉर्मेंस रियली इस डिवाइस की डिक्रीज हुई है। एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, इस डिवाइस का आपको बीजीएमआई टेस्ट चाहिए या नहीं चाहिए? यदि बीजीएमआई टेस्ट चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, यदि नहीं चाहिए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि मैं अपलोड करने वाला नहीं था। यदि आप लोगों की क्वेरी आती तो फिर मैं अपलोड कर दूँ। कैमरा ओपन करते हैं, फोटो क्लिक करनी होती है, यदि हम सनलाइट के अंदर होते हैं तो एक तो ऑब्जेक्ट को फोकस नहीं करता है, दूसरी बात जैसे यहाँ से ऐसे फोटो क्लिक करते हैं तो भाई कैमरा बहुत ज़्यादा लेगी होता है इसका। देखिए अभी भी अब तो सही से वाटर जो इसका शटर वर्क कर रहा है, लेकिन बहुत बार कैमरा इसका लेग करता है। तो कैमरा यार ये Poco M four pro four G device के अंदर इश्यू था, वो सेम इश्यू इस डिवाइस के अंदर है। कैमरा बहुत ज़्यादा लेग करता है, क्वालिटी भी थोड़ी सी डिक्रीज है, लेकिन कैमरा लेग बहुत ज़्यादा करता है। तो कैमरा एप्लीकेशन लेग कर रही है इस डिवाइस की। उसके बाद परफॉर्मेंस भी इस डिवाइस की डिक्रीज है, पहले जैसी परफॉर्मेंस नहीं है। Antutu Benchmark स्कोर भी मैं आपको दिखाऊंगा। सीपीयू थ्रोटल रिजल्ट बेटर है इस डिवाइस का, पहले के जैसा ही है, उससे बेटर ही है सीपीयू थ्रोटल का। तो 85 या 90% के आसपास सीपीयू थ्रोटल आ रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या कि भाई परफॉर्मेंस इस डिवाइस की डिक्रीज की गई है बहुत ही ज़्यादा, आपको पता लग जाएगा जैसे आप अपडेट करोगे, यूज़ करोगे। तो अभी मैं आपको इसका Antutu दिखा देता हूँ।
ये फ्रेंड इसका Antutu बेंचमार्क स्कोर ये फाइव लाख प्लस से जो Antutu बेंचमार्क स्कोर कर रहा था, छः लाख के आसपास भी जा रहा था, फाइव लाख प्लस तो आता ही आता था, लेकिन यहाँ पर देखिए चार लाख और छिहत्तर हज़ार का Antutu बेंचमार्क स्कोर है, लगभग Redmi 12 5G device के आसपास Antutu बेंचमार्क स्कोर है। मैं कब जब भी टेस्ट करता हूँ तो मल्टीपल टाइम टेस्ट करता हूँ, तो आप रिजल्ट देख लीजिएगा। यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट है, यहाँ पर थोड़ा सा और डिफरेंट है, इसके अलावा डिफरेंट हमें जो है देखने को नहीं मिलता है। तो कुल मिलाकर पाँच लाख का Antutu बेंचमार्क स्कोर भी ये डिवाइस जो है क्रॉस नहीं करे, यानी कि परफॉर्मेंस डिक्रीज हुई है। जैसे आप यूज़ करोगे Antutu पे मैं भी इतना बिलीव नहीं करता, लेकिन जब आप डिवाइस को यूज़ करोगे तब आपको पता चलेगा कि हाँ यार परफॉर्मेंस डिक्रीज हुई। उसके बाद कोई भी चीज़ यहाँ पर आप ऑफ करते हो ऑन करते हो तो ऊपर नोटिफिकेशन आता है, डार्क मोड ऑन है, डार्क मोड का नोटिफिकेशन आ गया। मैं यहाँ पर हॉटस्पॉट ऑन करता हूँ, हॉटस्पॉट ऑन का नोटिफिकेशन आ गया। ऑफ करता हूँ हॉटस्पॉट ऑफ का आ गया। ये एक कॉमन सा फीचर है, पहले नहीं था इस डिवाइस के अंदर जो है। सो अब ओवरऑल मैं बात ही कर लेता हूँ इस डिवाइस के बारे में। तो कुछ बग ऐड हुए, एक और मैं साउंड इस डिवाइस का डिक्रीज किया गया। भाई पहले इसका जो साउंड है वो बहुत ही अच्छा था, लेकिन इस बार जो है भाई इसका साउंड मुझे काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज लगा। एक भाई ने मुझे कमेंट किया था कि मेरा डिवाइस जो है बूट लूप के अंदर जा रहा है, सक्सेसफुली अपडेट नहीं हो रहा है। आपका सक्सेसफुली हुआ या नहीं हुआ? यदि मतलब कि ज़्यादा लोगों को दिक्कत आ रही है तब तो ये अपडेट की दिक्कत है, यदि एक पर्सन को आ रही है तो फिर ये हो सकता है उनके डिवाइस की दिक्कत हो, कुछ क्रैश वगैरह और रीसेट वगैरह करने से सही हो जाए। यदि आपके भी डिवाइस में आ रही है तो आप मुझे कमेंट कीजिए ताकि कंपनी को इसके बारे में फीडबैक सेंड किया जाए। तो यहाँ पर देखोगे तो साउंड की क्वालिटी पहले से हमें लो देखने को मिलती है। ऑडियो क्वालिटी यदि आप बात करते हो ईयरफोन की, तो ईयरफोन की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर है, काफ़ी ज़्यादा साउंड जो है लाउड फील कराता है, पहले से क्लियर भी है। लेकिन इसके अंदर क्या है कि भाई जो डॉल्बी एटमॉस है वो तो ठीक से वर्क करता ही नहीं था पहले भी, अभी भी नहीं कर रहे हैं। और साथ में क्या है कि भाई ऑडियो की क्वालिटी है वो भी लो है, डुअल स्पीकर इसकी साउंड की क्वालिटी बहुत अच्छी थी पहले, लेकिन अब नहीं है। एक चीज़ को इंप्रूव किया गया, इसका जो हैप्टिक फीडबैक है वो बीच में कुछ अपडेट के थ्रू जो बिगड़ चुका था, लेकिन इस वाले अपडेट के अंदर जो हैप्टिक फीडबैक है वो हमें नेक्स्ट लेवल का देखने को मिलता है। जैसा हमने डिवाइस बाय किया था उससे भी थोड़ा बेटर ही जो हमें हैप्टिक फीडबैक देखने को मिलता है। सो ये था इसका ओवरऑल रिव्यू। आप चाहो तो अपडेट कर सकते हो। कुछ इश्यू जो मैंने बताया कि बैटरी ड्रेन है, कैमरा ड्रेन है, कैमरा जो लैग कर रहा है ये वाले इश्यूज है, चार्जिंग वाले, ये कुछ नॉर्मल इश्यूज इस डिवाइस के अंदर है। परफॉर्मेंस भी आपको डिक्रीज देखने को मिलेगी। आप चाहो तो इसको स्किप करके आने वाला जो hyperos का अपडेट है वो कर सकते हो, क्योंकि फर्स्ट अपडेट कोई भी है वो उतना स्टेबल नहीं होता है, तो आने वाला हो सकता है इससे बेटर स्टेबल हो, तो आप चाहो तो वो कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हैं। और एक मैंने आपको बता ही दिए कि साउंड प्ले बैक भी साउंड स्क्रीन ऑफ वाला जो ऑप्शन था वो इस डिवाइस से भी रिमूव हो चुका है और सारे डिवाइस से हो रहा है, क्योंकि ये गूगल ने रिस्ट्रिक्शन लगाए और सभी कंपनियों को जो वो फीचर रिमूव करना पड़ रहा है। सो उम्मीद है फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आएगी, पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे रिलेटिव कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, आपको रिप्लाई देखने को मिलेगा।